Varicocele रातों रात होता है, क्या ये अचानक से होने वाली बीमारी है? Bharat Homeopathy पर अक्सर करके पेशेंट इन्हीं सारे सवालों को लेकर आते हैं। तो आज का ये वीडियो इन्हीं सवालों के लिए है और आज हम आपको देंगे इन्हीं सवालों के जवाब, साथ ही आपको बताएंगे कि आप घर बैठे varicocele बीमारी के बारे में कैसे जान सकते हैं, इसे समझ सकते हैं। तो सबसे पहले बात varicocele बीमारी की। Varicocele में क्या है, हमारे जो बॉडी में एक ब्लड का एक सर्कुलेशन हो रहा है, एक ब्लड का जो फ्लो हो रहा है। अब इसमें हो क्या रहा है, जो हमारी आर्टरीज हैं वो ऑक्सीडाइज ब्लड को लेकर आ रही हैं और वेन्स के थ्रू उसी ब्लड को ऊपर की तरफ यानी हार्ट की तरफ ले जा रही हैं प्यूरिफाई करने के लिए। जब ये एक साइकिल जो है, जब ये इसमें ऑब्स्ट्रक्शंस आने लगते हैं, जब इसमें डिस्ट्रैक्शंस होने लगते हैं, यानी कि ऊपर जाने वाला जो ब्लड का फ्लो है वो नहीं हो पाता और नीचे की तरफ सारा ब्लड जमा होने लगता है, यानी कि ब्लड जो ऊपर जा रहा है उसमें रुकावट आ रही है और जो ब्लड है वो नीचे की तरफ इकट्ठा हो रहा है। उसकी वजह से क्या हो रहा है, उसकी वजह से जो आपकी वेरिको वेन है वो स्वेल्ड होने लगती है, उसमें इन्फ्लेमेशन होता है, आपके स्क्रोटम में दबाव बनता है, उसमें भारीपन आता है और वजह बनता है varicocele की। तो ये थी varicocele की दिक्कत। अब जब varicocele की बीमारी है तो इसके रूट कॉज तक जाने की भी ज़रूरत है, यानी कि इसकी जड़ों तक भी हमें जाना ही पड़ेगा कि आखिर ये बीमारी हो क्यों रही है। ये हो रही है आपको इनडाइजेशन की प्रॉब्लम की वजह से, कोलाइटिस की वजह से और कॉन्स्टिपेशन की वजह से। अक्सर करके हम देखते हैं कि हमारे को क्या हुआ, गैस्ट्रिक टेबल्स हुए, थोड़ा सा पेट में पेन when हुआ, तो हमने क्या किया, हमने इनो ले लिया, गैसोफास्ट ले लिया, या फिर हमने कोई चूरन या पाउडर का यूज़ कर लिया। उसमें क्या हुआ कि हमें इंस्टेंटली रिलीफ तो मिल गया और उसके बाद हमने उस चीज़ को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया, बिल्कुल ख़त्म कर दिया कि भाई अब ठीक हो गया, अब सब ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है। अगर ये प्रोसेस जो है, आपका इंडाइजेशन की जो प्रॉब्लम है, जो आपकी कोलाइटिस की प्रॉब्लम है, जो आपकी अपच की जो समस्या है, ये आपको अगर लगातार बनी हुई है तो आपको इसको अवॉइड नहीं करना है, आपको अनदेखा इसे बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि एक टाइम के बाद ये वजह बन जाता है varicocele की। बता देते हैं कैसे होता क्या है। जब आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हुई, आपको कोलाइटिस की प्रॉब्लम हुई, तो आपको क्या है, स्टूल पास करने में प्रेशर लगाना पड़ेगा। अब जब आप स्टूल पास करने में प्रेशर लगा रहे हैं तो उसमें क्या हो रहा है कि आपकी जो वेरिको वेन है वो फूलने लगती हैं, उसमें स्वेलिंग आने लगती है, वो इन्फ्लेम्ड हो जाती है और पेशेंट को यानी कि varicocele वाले व्यक्ति को काफ़ी पेनफुल सिचुएशन का सामना करना पड़ता है, उसे चलने फिरने में परेशानी होने लगती है। तो एक बहुत बड़ी वजह होती है इंडाइजेशन की प्रॉब्लम का होना आपके varicocele की बीमारी में, या यूं कहें ये varicocele की बीमारी की शुरुआत ही है। अगर आपको ये दिक्कतें हो रही हैं, आपको ये साइन एंड सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, तो आप एक टेस्ट करवा सकते हैं जिसे बोला जाता है यूएसजी टेस्ट, यानी कि एक अल्ट्रासाउंड जो होता है स्क्रोटम का, उसमें आप ये जान सकते हैं कि आपको varicocele की परेशानी है या नहीं है। साथ ही अगर आपको लगता है कि आप varicocele की बीमारी के रिगार्डिंग हमसे और भी सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमारे Bharat Homeopathy डॉक्टर्स की टीम से संपर्क कर सकते हैं। नंबर्स आपके स्क्रीन पर हैं। I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।